दोस्तो वैसे तो हम सबी लोग जानते हैं कि प्रभास जो है वो एक साल में एक ही फिल्म करते हैं अब दोस्तो ऐसे में प्रभास की आने वाली फिल्म अधि पूरुस का जब से एनाउंसमेंट हुआ है तब से फैंस के दिलों में एक अजीब सी लहर दौर चुकी है और जो प्रभास का लुक एक दो बारल हो रहे हैं उसको देख कर तो फैंस लोगों की excitement लेवल और भी जादा बढ़ चुकी है दोस्तो अगर बात करें प्रभास की फिल्म अधिपुरुस की तो दोस्तो इस फिल्म के अंदर अभी खबरे सामने आ रही थी कि प्रभास जो है वो स्री राम का किरदार निभाते हुए नजर आएंगे वहीं दोस्तो अगर बात करें इस फिल्म में विलन की तो सैफली खान इस फिल्म के अंदर विलन की बूमी का निभाते हुए नज़र आएंगे लेकिन दोस्तों अभी तक फैंस लोगों को ये पता नहीं चल पाया है कि आखिरकार इस फिल्म के अंदर कौन प्रभू सीराम के भाई लक्षमन का किरदार निभाएंगे और कौन अलग-अलग किरदारों में नसर आएंगे जैसे कि हनुमान ची का कौन किरदार निभाएगा अभी किसी भी चीज के अनाउंसमेंट नहीं हुई है दोस्तों अगर बात करें इस फिल्म के अंदर एक्ट्रेस की तो दोस्तों खबरे सामने आ रही हैं कि इस फिल्म के अंदर आप लोगों को देखने को मिल सकती हैं साउथ इंडियन एक्ट्रेस जिया दोस्तों आपको ब दोस्तो वैसे भी अनुसका सिठी और प्रभाज दोनों एक साथ बहुत अच्छे लगते हैं अब दोस्तो अगर बात करें फिल्म के डारेक्टर की तो ओम रावत इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं और बहुत ही बैतरीन तरीके से वो इस फिल्म को डारेक्ट कर रहे हैं ऐसी उमीद है वहीं दोस्तों और भी कई सारी अपडेट्स अगर आएंगी इस फिल्म की तो हम आपको पूरा का पूरा अपडेट बताएंगे तो उसके लिए दोस्तों सब्सक्राइब कर ले टॉप ओपेंट फेक्स ताकि हर खबर आप लोगों को मिले सबसे पहले धर्निवाद